तिरे एक बार, साथियों 4 जून 2024 ये तारीख भारत का भविश्यत ताय करने जा रही है अम्रत काल के संकल्प, विश्यत भारत का निर्मान, 140 करोड सपने, 4 जून को देश एक नई उडान के लिए पंक फ़लाएगा इसलिए करोडों लोग, चार जून का इंतजार कर रहे हैं जो करोडों लोग, चार जून का इंतजार कर रहे हैं तीन करोड गरीब, जिन्हें आने वाले सानों में पक्का घर मिलेगा उन्हें, चार जून का इंतजार है सत्तर साल की उम्र से उपर के वो भुजोरग, जिन्हें अब पात लाक रुपे का मुफ्त इलाज मिलेगा उन्हें, चार जून का इंतजार है वो करोडों युवा, जिन्हें मुद्रा योजना से अब 20 लाक रुपे की मदद मिलेगी उन्हें, चार जून का इंतजार है स्वयम सहायता समुह से जुड़ी, तीन करोड बेने, जब लगपती दीदी बनेगी, उन्हें चार जून का इंतजार है देश के करोडों लोग, जिन्हें पी-एम सुर्य गरी ओजना से मुक्त बिजली मिलेगी, उन्हें चार जून का इंतजार है देश को पता है, चार जून से ही भारत के तीसरी बड़ी अर्थेववस्था बनने का काउन दाउन चुरू हो जाएगा और दुनिया की तीसरी बड़ी अर्थेववस्था मनने का मतलब है हर भारत वासी पास आगे बढ़ने के जादा मौगए हर भारत वासी के पास अपनी आज जादा बढ़ने का मौगा चार जुनको बुडवा मंगल के दिन अनुबाण जी के आसिल्वात से भारत की मंगल यात्रा की नई शुरूवात होगी साथ्यों देश की प्रगति से मास गाउं के लोग देवरिया के लोग खुश्यों से भरे हुए नजर आ रहे हैं लेकिन कुछ ताकतें ऐसी भी हैं जिने भारत की प्रगति से फेट में दर्द हो रहा है ये लोग चार जुन को लेकर अलग ही सपने देख रहे हैं पाकिस्तान में सपा कॉंग्रेस के इंडी गड़बंदन के लिए दुआ पड़ी जा रही है सीमा पार से जिहादी उन्हें समर्थन दे रहे हैं यहां सपा कॉंग्रेस वाले वोट जिहाद की अपील कर रहे हैं इनका मुद्धा देश का विकास नहीं यह तो भारत को कई दसक पीछे ले जाना चाहते हैं आप इनके मुद्धे देखिए इंडी जमात कह रही है यह सरकार में आएंगे तो कश्मीर में फिर से 370 लगाएंगे यह बटवारे के पिडितों को नागरिक्ता देने वाला सीए ये कानून रद करेंगे आप मुझे बताईए ये किसका एजंडा है यही तो भारत विरोधी ताकते भी चाहती है फिर इंडी वाले भी यही को चाहते है साथियों कॉंगेर्ट ने हमेशा देश की सुरक्षा के साथ खिलबार किया अभी एक और चौकाने वाला खुलाता हुआ है आपको पता है ना हमारे देश इतनी महत्रा में नौजवान है तो जरा इन बड़ा महत्वपकन मुद्दा में आज आपको बताने जा रहा हूँ मिडिया वालों के लिए मिन नया होगा आपको पता है हमारा देश ब्रह्मोस मिसाइल बनाता है और वो दूर दूर नहीं जब यूपी में भी ब्रह्मोस मिसाइल बना करेगी और ब्रह्मोस मिसाइल ऐसी है जिसका खौफ दूर दूर तक है दुनिया के कई देशों में ब्रह्मोस मिसाइल की मांग रही है लेकिन कॉंग्रेस को ये भी पसंद नहीं आया जो देश भारत से प्रह्मोस खरीदना चाहते देश दुनिया के कई देश कॉंग्रेस सरकार ने उनके सामने भी रोडे अटकाई आप जानते हैं क्यों ये इंडी वाले चाहते हैं भारत रक्षाक्षेत्र में ना आत्म निर्भर बने और ना ही भारत में हज्यार एक्सपोर्ट करने की छमता पैदा ये इंडी वाले चाहते हैं बिदेशी हत्यारों की डील होती रहे इनकी दलाली आती रहे बॉफोरस गोटाले होते रहे अगस्ट बेस्टलेंग गोटाले होते रहे भुकपात्रों ची मामा को वो वाला खेल कॉंग्रेस जारी रखना चाहती थी लेकिन भाईयों बहनो आज हम रक्षाक्षेत्र में आत्म निर्भर भारत की और मजबूती के साथ आगे बढ़ रहे है हमारे यूपी में डिफेंस कॉरिड़र बन रहा है देश का रक्षान दिरियाद 21,000 करोड रुपे से उपर पहुँच गया है अब आप बताईए देश में डिफेंस कॉरिड़र बनाने वाली सरकार होई चाहिए या दिवाली वाली या जो हर मोके पर दिवाली हो या हो ली हो हर मोके पर जो दलाली ही करना चाहते हैं क्या दलाली करने वाली सरकार चाहिए क्या साथियों ये कॉंग्रेस और सपा ये इंडी जमात वाले इनकी राजरीती का एक ही मकसद है तुष्टी करन तुष्टी करन के लिए हमारी आस्था को गाली देते हैं ये कॉंग्रेस पार्टी राम मंदीर प्रान प्रतिष्टा राम लला प्रान प्रतिष्टा का उसर उस निमंत्रा को ठुकरा देती है इंडी जमात वाले राम मंदीर को अपवित्र कहते हैं सपा के नेता राम मंदीर को जाना उसको पाखंड बताते हैं बैं आप लोगों से पूस्ता हूँ मुझे जवाब देंगे ने आप लोग राम मंदीर को गाले देने वालों को पुर्वान चल में एक भी सिज मिलनी चाहिए क्या किसी भी बूथ में उनको वोट मिलना चाहिए क्या साथियों इंदी जमात का अब अगला निशाना हमारे देश का पवित्र संबिदान है बाबा साब आमबेड करने धर्म के आधार पर आरक्षण का विरोध किया था लेकिन ये लोग क्या कर रहे हैं करना टका में कॉंग्रेस ने पिछडों का आरक्षण रातो रात मुसल्मानों को दे दिया बंगाल में PMC वालों ने फर्जी OBC सर्टिफिकेट बना कर पिछडों का आरक्षण लूट लिया मुसल्मानों को दे दिया UP में सपा उसी PMC का प्रचार कर रही है भाई यो बेहनों मैं मेरे दलीग मेरे पिछड़ा समाज को याद दिलाना चाहता हूँ 2012 में सपा ने अपने गोशना पत्र में लिखा था कि मुसल्मानों को दलीतों के बराबर आरक्षण मिलना चाहिए इंडी जमात इसके लिए संबिधान बदलना चाहती है मैं इनसे सवाज पूचता हूँ तो ये मोदी को गाली देते हैं धर्म के आधार पर आरक्षण का विरोध मोदी जट करके कर रहा है विरोध होना चाहिए गा नहीं होना चाहिए आम मोदी को साथ देंगे ये नहीं देंगे क्या धर्म के आधार पर आप देश को बटने देना चाहिए फिर से देश के टुकडे होने देना चाहिए बली इस पिछणा के आरक्षण की लूट रुकनी चाहिए या नहीं उनसे आज़ाई साथियो सपा केवल अपने परिवार का कुद्मा बचाने के लिए चुनाव लड़ रही है यही सपा का चरीतर है आप याद करिए सपा का वो जंगल राज बेहन बेटियों का गर से निकलना मुश्किल था माबाब मजबूर होकर बेटियों का स्कूल कॉलेट छुड़वा देते थे व्यापारी इसी खोप में जीते थे अब कौन गुंडा फिरोती मांग ले कब किसका प्लॉड कब जा हो जाए कब किसका खेच चला जाए सरकार की जमिन तक पर माफ्याओं ने महल खड़े कर दिये थे लेकिन जब से योगी जी आए है माहोल ही बदल गया मौसम भी बदल गया हमारे योगी जी तो अच्छे अच्छों की गर्मी उतारने में एक्सपर्ट है अब माफ्याओं की मौच खत्म हुई है उनके महलों की जगह गरीबों के लिए घर बन रहे है यही बीजेपी में और इंडी जमात के बीज में इतना बड़ा फरक है साथियो आज यूपी के लोग कर्वसे कहते हैं कि हम यूपी से हैं सिरा तान करके बोलते हैं यूपी अब बाकी राज्जों से केवल बड़ाबरी कर रहा है इतना नहीं अनेक राज्जों से मेरा यूपी आगे निकल रहा है मैं यूपी का सांसद हूँ आपका पडोसी हूँ मुझे गर्व हो रहा है आज मेरे यूपी में देश के सबसे ज़्यादा एरपोर्ट वाला राज्जे मेरा यूपी है सबसे ज़्यादा एक्ष्प्रेस में वाला राज्जे मेरा यूपी है सबसे ज़्यादा शेरो मेट्रो मेरे यूपी में बन रहे है बड़लाव कैसे आता है ये बाजगाओं देवरिया और गोरगपुर के लोग खुद देख रहे हैं पुरवाइन चल एक्ष्प्रेस वे के साथ गोरगपुर लिंग एक्ष्प्रेस वे सितामडी से हो जाता रामजान की मार्ग सहजनवा दोहरी गाड रेल लाइन ऐसे कितने कामी छेत्र में चल रहे हैं बंदे भारत ट्रेन ही यहाँ चल रही है कुशी नगर और गोरगपुर केवल कुशी किलोमेटर की दूरी पर दोदो एरपड छेत्र को मिले है अच्छी स्वाथ्प सेवाओं के लिए गोरगपुर में नया एम्स खुला है कुशी नगर में नया मेडिकल कॉलेज भी बन रहा है दस साल के भीत विपतर ये विकास कारिया लंबी लीस है लेकिन मोदी तो कहता है ये तो अभी ट्रेलर है ट्रेलर अगर ट्रेलर इतना शांदार है तो आने वाले पांच साल कितने मजबूती से देश को उपर ले जाएंगे आप अंदाज लगा सकते हैं भाई और बहनो पिछली सरकारों के सासन में यहां किसानों का बहुत नुक्षान हुआ अधिकाओं चिली मिले बंदो गई किसानों को गन्ने की खेती छोड़नी पड़ी हमारी सरकार सपा के इन गड़ों को भी भरने का काम कर रही है हमने गन्ने के लिए एफार पी बढ़ाया है गन्ना किसानों का हजारों करोड रुप्य का बकाया चुकाया है बाजगाओं देवरिया के किसानों को पी एम किसान सम्मान निदी के भी देहजार करोड रुप्या मिले है साथियों एक जुन को आपका वोट बाजगाओं देवरिया और देश का भविश्य बनाएगा आपका एक एक वोट सीधा मोदी के खाते में जाएगा बाजगाओं से मेरे साथि बाई कमलेश पासवान और देवरिया से युवा साथि बाई शसांग मनित्र पाड़ी इन्हें भारी बहुमत से जित्वाना जाज़ा से जाज़ा वोटों से जित्वाएंगे जाज़ा से जाज़ा मजदान करवाएंगे सारे रेकॉर्ड तोड़ेंगे सभी पॉलिंग बूद में जितेंगे अच्छा मेरा एक काम करेंगे बड़े कमाल के लोग हो यार इनके लिए बोलता हूँ तो जोरों से बोल रहे हो लिए मेरे लिए कहां काम करोगे तो ठंडे पड़ गए ऐसा कैसा वाई बताओ मेरा एक काम करोगे ऐसा नहीं दोना हाथ उपर करके बताओ अरे मेरे जिगर के टुकड़े इतने हाँ है जरा दम लगा के बोलो ना मेरा एक काम करोगे देखिए हर गाव में हर इलाके में देवस्तान होते हैं तीर्थसान होता है आप वहाँ जाना मेरी तरफ से मथ्था टेकना मोदी के तरफ से और परमात्मा से आशिरवाद मांगना है मांगेंगे मथ्था टेकेंगे मोदी के लिए आशिरवाद नहीं चाहिए मोधी के परिवार के लिए आथिरवाद नहीं चाहिए विक्सित भारत बना ले के लिए आथिरवाद चाहिए करेंगे पक्का करेंगे बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद